Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So today we are going to calculate the PR score, जिसको हम CRS score बोलते हैं। PR score जो होता है, कट ऑफ आपको पता है 460 प्लस ही जाती है। अभी हालांकि आगे फ्यूचर में ड्रॉ को लेके अभी ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है, लेकिन उम्मीद है कि कुछ महीनों में अगले ड्रॉ भी जो है आने स्टार्ट होंगे। तो यहाँ पे अगर आप प्रेपरेशन करना चाहते हैं तो पहले तो आप अपना CRS score जो है टूल के ज़रिए, जो फेडरल स्किल वर्कर के अंडर PR लगाते हैं, टूल इनका IRCC की वेबसाइट पे अवेलेबल है, वहाँ पे जाके आप कैलकुलेट कर सकते हैं। एक आइडियल प्रोफाइल लेके चलेंगे जहाँ पे PR के स्कोर आपके बन सकते हैं, कोई कंसल्टेंट की आपको ज़रूरत नहीं है। ये skill, education, language ability, work experience and कुछ अदर फैक्टर होते हैं जो डिसाइड करते हैं कि आपका टोटल स्कोर कहाँ पे जाता है। जितना हाईएस्ट स्कोर होगा उतने ही आपके PR के जो चांसेस हैं, इनविटेशन आने के चांसेस हैं, वो इंक्रीज़ हो गए। तो घर बैठे कैसे चेक करना है, आप इस साइट पे जाएंगे, इसके बाद अपना जो है करंट मैरिज का स्टेटस आप डालेंगे। सो मैं यहाँ पे एक आइडियल प्रोफाइल डिस्कस कर रहा हूँ, क्योंकि मैरिड के बिना अगर अनमैरिड प्रोफाइल कोई लगाता है या सिंगल भी लगाना चाहेगा तो उसके आप देखोगे स्कोर ज़्यादा है। एज जो फैक्टर है वो 29 इसलिए सेलेक्ट किया है कि इस पर मैक्सिमम एज के पॉइंट मिलते हैं। इससे नीचे जाओगे तो हर एक साल बाद 5 पॉइंट कम हो गए, 29 से ऊपर जाओगे तो भी जो है वो आपके जो पॉइंट है वो 5-5 कम होते शुरू हो जाएंगे। अब इसके बाद आता है एजुकेशन। अगर आपकी कनाडा से बाहर की एजुकेशन है तो आपको ECA करवानी पड़ेगी। एजुकेशन के जो असेसमेंट करवाने के बाद ये वैसे हो जाती है वर्ल्ड एजुकेशन सर्विस से, तो वो आपकी इक्विवेलेंसी कैनेडियन डिग्री के बराबर देता है। तो यहाँ पे मैंने मास्टर डिग्री इसलिए सिलेक्ट किया कि ऑलमोस्ट मैक्सिमम पॉइंट के लिए हमें इतने ये चाहिए ही चाहिए। बाकी कुछ फैक्टर होते हैं, अगर वहाँ पे अगर आपके लिए नहीं अवेलेबल है तो आप उसको नो कर सकते हैं, जैसे अगर आपने कनाडा की स्टडी नहीं की हुई है तो। आइल्स वगैरह जो देखते हैं तो ये भी ज़रूरी है। आइल्स हमने प्रैक्टिकली अगर देखते हैं तो इसमें गोल्डन स्कोर हम कैलकुलेट करेंगे which is eight triple seven. आपने सुना होगा एट ट्रिपल सेवन लेने ज़रूरी है क्योंकि इस CLB score के ऊपर आपके मैक्सिमम जो पॉइंट बन जाते हैं। हालांकि इसके ऊपर CLB 10 भी होता है, ये 9 है, फिर भी जो है CLB 9 एक अच्छा खासा स्कोर देता है। एट ट्रिपल सेवन मतलब लिसनिंग में 8, बाकी 3 मॉड्यूल में आपके 7 होने मिनिमम जो है वो रिक्वायर्ड होते हैं। सो, जिन्होंने फ्रेंच वगैरह की उनको और एडिशनल पॉइंट मिलते थे। जहाँ पे हम नॉर्मल एक अच्छा प्रोफाइल जिसने फ्रेंच भी नहीं की, जिसके पास बाकी कुछ कैनेडियन एक्सपीरियंस भी नहीं है, कनाडा के बाहर का एक्सपीरियंस है, तो वैसे प्रोफाइल को कैलकुलेट करें। तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया कि कोई एक्सपीरियंस नहीं है कनाडा में। अब कनाडा से बाहर पिछले 10 साल में मैक्सिमम एक्सपीरियंस आपका जो है वो लिख सकते हैं। अब तीन साल तक के ही पॉइंट मिलने, उसके बाद चाहे चार का है पाँच का है, डज नॉट मैटर. ये पीआर के सिस्टम में कनाडा के एक्सपीरियंस की वैल्यू ज़्यादा होती है, इंडिया वाले या बाकी एक्सपीरियंस की वैल्यू इतनी ज़्यादा नहीं होती। तो थ्री ईयर तक ही आपके पास अगर है तो वो मोर देन इनफ है। सो, इसके बाद और कई फैक्टर होते हैं। यहाँ पे अगर आप प्रैक्टिकल बात करें तो कई बार आपके पास जॉब ऑफर है, एल एम आई ए हम जिसको बोल देते हैं, लेबर मार्केट इम्पैक्ट असेसमेंट, उसके पचास पॉइंट मिलते हैं। तो हम नो ही करेंगे अभी एक बार। सो, कोई आपके पास नॉमिनेशन सर्टिफिकेट है, पीएनपी में जब ड्रॉ निकलता है तो सिक्स हंड्रेड पॉइंट मिलते हैं, तो हम उसको भी नो करके चल रहे हैं। ये जिनके पॉइंट पूरे नहीं होंगे जब आप कैलकुलेट करोगे उनके लिए ये ऑप्शंस आप जो है वो देख सकते हैं। आपका कोई फैमिली मेम्बर, भाई बहन अगर वहाँ पे रहता है किसी कनाडा में कहीं, तो उसके भी आपको जो पॉइंट है यहाँ पे मिल जाते हैं। सो अगर कोई है तो आप येस कर सकते हैं, लेकिन मैक्सिमम का नहीं होता तो हम नो करके चलेंगे। अब ये हमने एक आइडियल प्रोफाइल अच्छे स्कोर के साथ कैलकुलेट किया। टोटल 1200 में से अगर स्कोर की बात करें, पीएनपी के 600 अलग है, तो यहाँ हमारे पास 600 ही बचे थे। उसमें से भी अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आप देख सकते हैं एज के 110, फिर लेवल ऑफ एजुकेशन के हमें अच्छे स्कोर मिल गए 135, लैंग्वेज के 124 मिल गए। तो टोटल जो है यहाँ पे ह्यूमन कैपिटल फैक्टर में हमें 369 का स्कोर मिल गया। तो पीआर जो थी लास्ट टाइम में भी देखेंगे तो 467 के आसपास था, तो हमें इसी के आसपास स्कोर चाहिए। बाकी भी जो है, बाकी फैक्टर भी होते हैं, स्किल ट्रांसफरेबिलिटी फैक्टर होता है। तो ये सारे फैक्टर को जब हम गौर क्लोज करेंगे, वाइंड अप करेंगे, इसको ऐड ऑन करेंगे, तो आप जो फाइनल स्कोर है वो देख पाएंगे। सो फाइनल स्कोर ऑलरेडी अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो ये आपका पहुँच चुका है। अब पीएनपी के तो नहीं मिलेंगे एडिशनल जो 600 है, जिसके पास होगा उसकी तो श्योर पीआर है ऑलमोस्ट। तो यहाँ पे आपका जो स्कोर अगर सबको आप कैलकुलेशन अगर आपने किया हो तो तकरीबन 469 का जो स्कोर आपका बन रहा है। मतलब ठीक ठाक सिचुएशन में हो जब भी ड्रॉ निकलेंगे, अगर आपका स्कोर समवेयर अराउंड 470 अगर है, हाँ 470 प्लस पे आपकी पीआर ज़रूर आएगी, तो आप उसको टारगेट कर सकते हैं। उसके लिए आप फ्रेंच वगैरह सीख सकते हैं, उसके आपको अलग से पॉइंट मिलते हैं। या जिनके कम होंगे वो जॉब ऑफर वगैरह के ऑप्शन भी देख सकते हैं, उसके 50 पॉइंट आपको ऐड हो जाते हैं। तो पीएनपी मिल जाएगी तो फिर तो आपको पता ही है कि जब पीएनपी मिल जाती है तो वो पक्की पीआर होती है। ऐसे आप घर बैठे ही अपना स्कोर कैलकुलेट कर सकते हैं और आप अपनी आगे प्रेपरेशन पीआर की कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लें।